नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं और सभीका हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज किसी वीडियो में आपको बताओंगा कि Facebook लाइड में अपने password को कैसे चेंज करते हैं कैसे अपने password को चेंज करके एक नए password set कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सिर्फ छोटी सी गुजारी से अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं कियें तो लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सस्क्राइब करके यहाँ पे बेल आइकोन पे किलिक करके और पे सेट कर दीजिए दोस्तो लाइक और स अपने password को change करने के लिए open करते हैं Facebook light application को Facebook light application open हो जाने के बाद यहाँ पे आपको 3 line दिखलाई दे रहा होगा जैसा कि आप देख रहें कि आप 3 line बना हुआ है तो यहाँ पे click किजिएगा अब 3 line पे click कर देने के बाद यहाँ पे scroll down करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है setting का जैसा कि यहाँ पे आप देख रहें कि आप लिखा हुआ है settings तो अपने password को change करने के लिए यहाँ पे click किजिएगा settings पे अब settings पे click कर देने के बाद आपको फिर से scroll down करके नीचे की तरफ आ जाना है तो यहाँ पे आपको एक option मिलेगा security and login यहाँ पे लिखा हुआ है security and login तो यहाँ पे click किजिएगा अब security and login पे click कर देने के बाद यहाँ पे आप जिस mobile से login रहते हैं उन सभी का यहाँ पे आपको detail मिल जाता है जैसे कि यहाँ पे आप देख रहें कि मैं यहाँ पे दो mobile से अपने facebook account को login किया हूँ तो यहाँ पे हमें अपना password को change करना है तो अपने password को change करने के लिए यहाँ पे आपको click करना होगा change password पे तो यहाँ पे click किजिएगा change password जो अभी आप password create कर रहे हैं, वो password को यहाँ पर डालिएगा, उसके बाद फिर से आपको वही password repeat करना है, मतलब कि आप जो नया password set कर रहे हैं, वही password आपको यहाँ पर फिर से डालना होगा, इतना कर लेने के बाद आपको click करना होगा, यहाँ पर save changes, save changes पर click कर देने के बाद आपकी Facebook की password change हो जाती है, दोस्तो अगर आप अपना current password भूल गए हैं, तो comment किजेगा, मैं उस पर आपको वीडियो बना के दे दूँगा, कि कैसे Facebook का password भूल जाने पर अपना password फोर्गेट करके एक नया password set करें, यह थी छोटी से वीडियो कि Facebook में अप को पसंद आई होगी और आपके काम की होगी, दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे like कीजिए, share कीजिएगा अपने दोस्तों WhatsApp फेस्बुक गुरूप में, और एसे ही simple simple वीडियो में अपने चैनल पे लेके आते रहत हूं, तो आप मेरे चैनल को जुरूर subscribe कीजि